हेलो फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक पैराथायरॉयड हार्मोन है, जो कि ऑलरेडी हमने इसके पहले वाले लेक्चर में हमने बताया था कि पैराथायरॉयड हार्मोन और कैल्शियम का रिलेशन कितना ज़्यादा जो है टाइटली रेगुलेट होता है, कंट्रोल करता है। कैल्शियम हमारे लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ब्लड में जो कैल्शियम है उसको पैराथायरॉयड हार्मोन किस तरीके से कंट्रोल करता है। इसलिए पहला वीडियो जो है, जो पैराथायरॉयड हार्मोन पे बनाया है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसे आप ज़रूर देखिएगा अगर नहीं देखे हैं तो। हम लोग कंटिन्यू करते हैं अपना अगला lecture, parathyroid hormone. Actually parathyroid hormone और एक और हार्मोन है CALCITONIN, ये दोनों हार्मोन पैराथायरॉयड हार्मोन, CALCITONIN, आज मैं बताऊंगा कि ये दोनों हार्मोन जो है एक दूसरे के अपोजिट काम करते हैं, एक दूसरे के अपोजिट काम करते हैं दो हार्मोन। ये सपोज करिए पैराथायरॉयड हार्मोन, ये है CALCITONIN, दो हार्मोन का मैकेनिज्म कैसे एक दूसरे को अपोज करते हैं। आज का, आज का जो लेक्चर इसी पे बेस्ड है। तो आपने, आप देखेंगे कि कैसे, अ, नेचुरली बॉडी के अंदर कितना सही तरीके से कैल्शियम को एक दूसरे को कंट्रोल मैकेनिज्म जो है, कितना शानदार मैकेनिज्म है कि कैसे एक दूसरे को कैल्शियम को कंट्रोल करता है बॉडी के अंदर। आदमी जानता तो है लेकिन बॉडी के अंदर ही ऐसा सिस्टम बना हुआ है कि वो इतना बेहतरीन तरीके का पाथवे है या बेहतरीन तरीके का ऑर्गेनाइज वे आप कहिए या ऑर्केस्ट्रेट है, इतना खूबसूरती तरीके से ऑर्केस्ट्रेट किया है नेचर ने, बॉडी ने, नेचुरली, हमें नहीं कुछ करना है, नेचुरली कि वो एक दूसरे के मीन्स तालमेल के साथ चलते हैं, एक दूसरे के साथ आपका ये अपोजिट इफेक्ट जरूर है लेकिन सिंक्रोनाइज है। तो ये आज हम देखेंगे। तो आज की जो स्टोरी है इसमें पैराथायरॉयड हार्मोन के साथ CALCITONIN भी जुड़ गया है, CALCITONIN. तो हम लोग देखते हैं कि दोनों जो है कब और कैसे एक दूसरे के साथ काम करते हैं। और आपसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब जरूर करें आप। तो हम आप बात करते हैं पैराथायरॉयड हार्मोन। तो पैराथायरॉयड हार्मोन ये हमको मालूम है कि parathyroid hormone, parathyroid hormone calcium के साथ जो है इसका जो है तालमेल है। तो हम सबसे पहले मैं डिस्कस करता हूं कैल्शियम के बारे में ब्लड में। ये आपका सर्कुलेटरी सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम है और कैल्शियम ब्लड में उसका एक सेट पॉइंट है, वो सेट पॉइंट का फ्लक्चुएशन जो है उसी को पैराथायरॉयड हार्मोन और CALCITONIN कंट्रोल करता है। तो इसको अगर समझना है तो सबसे पहले हम समझेंगे कि कैल्शियम, सबसे पहले क्या समझेंगे, कैल्शियम।
कैल्शियम का सेट पॉइंट यूज, यूजुअली जो है 100 एम एल में 10 मिलीग्राम या 12 मिलीग्राम जो है कैल्शियम होना चाहिए। तो, तो कैल्शियम यहाँ पे जो ब्लड के अंदर कैल्शियम होता है वो तीन फॉर्म होता है, तीन फॉर्म में होता है कैल्शियम। या तो कैल्शियम प्रोटीन, प्लाज्मा में जो प्रोटीन है उसके साथ बाउंड रहता है, उसके साथ जुड़ा रहता है, बाउंड रहता है, उसके साथ अटैच रहता है, या कैल्शियम सल्फेट और फॉस्फेट के साथ अटैच होता है, और या कैल्शियम फ्री होता है, फ्री आयोनाइज फॉर्म में। तो हमारा जो रेगुलेशन है जो आज, वो कैल्शियम जो ब्लड में फ्री फॉर्म आयोनाइज फॉर्म का कैल्शियम है उसकी बात कर रहा हूं कि उसका जो लेवल 10 टू 12 मिलीग्राम जो है हमारे ब्लड में पर 100 एम एल ब्लड में ये इसका कॉन्सेंट्रेशन है, ये होना चाहिए 10 टू 12 मिलीग्राम पर 100 एम एल जो है, जो ऑलरेडी हम बता चुके हैं, बता चुके हैं। तो सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि ये ब्लड सर्कुलेशन है, ब्लड में कैल्शियम का सेट पॉइंट हमको जो है इसको फ्लक्चुएट नहीं होने देना है, ताकि कैल्शियम जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। कैल्शियम का अप रेगुलेशन, हाइपर कैल्शियमिया, उससे भी प्रॉब्लम है, हाइपोकैल्शियम, हाइपोकैल्शियमिया से प्रॉब्लम है। और कैल्शियम का हमने फंक्शन देखा था कि कैल्शियम का important function bone formation, heart में, इवन आपका जो है ब्लड कोगुलेशन में, ये सारी चीजें हमने लेक्चर 1 में बताया था, नर्व कंडक्शन में कि कैल्शियम कितना इंपॉर्टेंट है और major organ, nervous system, heart, ये सारे में प्ले करता है, इसकी इंपॉर्टेंस, इसका फंक्शन है। तो इसीलिए इसका सेट पॉइंट डिस्टर्ब नहीं करना है, डिस्टर्ब नहीं करना है। लेकिन अगर इसका सेट पॉइंट डिस्टर्ब हो जाता है, इसका अगर जिसको होम्योस्टेसिस कंडीशन बॉडी के अंदर अगर कोई डिस्टर्बेंस होता है, तो बॉडी में ऑलरेडी जो है दो हार्मोन, जो कि पैराथायरॉयड हार्मोन जो मैंने बताया था कि पैराथायरॉयड ग्लैंड से निकलता है, और दूसरा हार्मोन CALCITONIN जो थायराइड ग्लैंड से निकलता है। देखिए थायराइड ग्लैंड नेक में होता है, मालूम है। पैराथायरॉयड ग्लैंड नेक के पीछे होता है, थायराइड के जस्ट पीछे टू पेयर में होते हैं पैराथायरॉयड ग्लैंड। तो पैरा वाला पैराथायरॉयड हार्मोन निकाल रहा है और थायराइड ग्लैंड CALCITONIN निकाल रहा है, और उन दोनों का काम क्या है? कैल्शियम को रेगुलेट करना, टाइटली रेगुलेट करते हैं ताकि इसका कोई फ्लक्चुएशन ना हो बॉडी में, वरना टॉक्सिसिटी हो सकती है, आदमी को जो है फैटल कंडीशन हो सकता है, even people can die also due to the increase of calcium और डिक्रीज ऑफ कैल्शियम। तो ये बहुत ही खतरनाक है, कैल्शियम बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे ब्लड में। इसी के सेट पॉइंट के लिए दो हार्मोन जो है नेचर ने बनाया है, एक बनाया है पैराथायरॉयड हार्मोन, दूसरा बनाया है CALCITONIN. तो देखिए ये आपका जो है पैराथायरॉयड ग्लैंड में, ये ग्लैंड है पैराथायरॉयड जो हमने बताया था, इसके अंदर चीफ सेल थे, देखिए सी लिखा हुआ है चीफ सेल।
ये पैराथायरॉयड हार्मोन, पैराथायरॉयड हार्मोन ये सिक्रीट करता है, ये स्टिमुलेट करता है बोन। अगर सपोज करिए कि कैल्शियम, आप मान लीजिए कि कैल्शियम का लेवल घट रहा है, कैल्शियम डाउन हो रहा है, कैल्शियम अगर डाउन हो रहा है तो पैराथायरॉयड हार्मोन आएगा कैल्शियम को रेगुलेट करने, कंट्रोल करने। कैसे कंट्रोल करेगा कि भाई अगर कैल्शियम कम हो रहा है तो इसको कैल्शियम चाहिए, तो दो काम करेगा। एक जो है बोन है, ये क्या है आपका, ये बोन, ये है आपका बोन। बोन में आपका कैल्शियम का मेजर डिपोजिशन रहता है, बोन में ही कैल्शियम जो जाके इसी में क्रिस्टल फॉर्म में जाके डिपॉजिट होता है, डिपॉजिट रहता है कैल्शियम। ये बोन है, ये हड्डी है, बोन में ही जाके कैल्शियम जो है डिपॉजिट होता है क्रिस्टल फॉर्म में फॉस्फेट के साथ। तो पैराथायरॉयड हार्मोन बोन से रिलीज करेगा कैल्शियम, तो बोन के जरिए कैल्शियम आएगा आपके ब्लड में। दूसरा क्या करेगा, किडनी को भी कंट्रोल करेगा, किडनी को के, के जरिए कैल्शियम का ये करेगा। अब कैसे करेगा ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए ये हमने किडनी बताया है, ये हमने किडनी, पहला तो आपने समझ गया कि कैल्शियम जो है आपका, अ, यहाँ पे अगर कैल्शियम का लेवल डिक्रीज कर रहा है तो पैराथायरॉयड हार्मोन जो है बोन को, किडनी को जरिए कैल्शियम का सेट पॉइंट जो, जो है उसको नॉर्मल करेगा, उसको उसके सेट पॉइंट पर लाएगा, उसका लेवल गिरने नहीं देगा, गिरने नहीं देगा और उसके लेवल को होम्योस्टेसिस यानी कि नॉर्मल कंडीशन इसको रखेगा। ये आप समझ लीजिए भाई, बहुत ही इजी है। कैल्शियम का लेवल डिक्रीज कर रहा है तो कैल्शियम चाहिए ना, तो जब कैल्शियम का लेवल डिक्रीज कर रहा है तो कैल्शियम चाहिए, तो कैल्शियम चाहिए तो कहां से आएगा? बोन में रखा हुआ है कैल्शियम, हड्डी में रखा हुआ है। किडनी के जरिए क्या होगा, जो किडनी में कैल्शियम जो है उसका एब्जॉर्प्शन, उसका एब्जॉर्प्शन एब्जॉर्ब करेगा, मैं बताऊंगा वो कैसे। तो किडनी और कैल्शियम दो, और बोन दोनों में से कहेगा कैल्शियम को, अ, कंट्रोल करेगा ताकि कैल्शियम का लेवल डाउनफॉल ना हो, नीचे नहीं जाए। पहला पॉइंट, ठीक है। अगर कैल्शियम डिक्रीज कर रहा है, अब आप देखिए पहला सिचुएशन था कि कैल्शियम डिक्रीज कर रहा, सपोज करिए दूसरा situation, second condition, second condition में कैल्शियम बढ़ रहा है, कैल्शियम ज्यादा हो रहा है, तो अब ब्लड से कैल्शियम निकालना है, तो ब्लड से कैल्शियम निकालने का काम कौन करेगा? CALCITONIN. CALCITONIN, CALCITONIN जो है आपने देखा होगा थायराइड ग्लैंड जब मैं पढ़ाया था तो थायराइड ग्लैंड में एक तो फॉलिकुलर सेल होते हैं और दूसरा जो है साइड में पैराफॉलिकुलर सेल होते हैं। तो पैराफॉलिकुलर सेल यानी कि ये आपका पैराफॉलिकुलर सेल है जो कैल्सिटोनिन सिक्रीज करेगा। और कैल्सिटोनिन का काम क्या है, क्या है कैल्सिटोनिन का काम?
ये कैल्शियम को बोन में डिपॉजिट करेगा, डिपॉजिट करेगा, इसको इकट्ठा करेगा बोन में और किडनी से कहेगा कि कैल्शियम जो है अब आप जो है निकालो, मतलब कि यूरिन के जरिए क्या वो क्या बोलते हैं कैल्शियम निकल जाएगा। सिचुएशन बहुत इजी है। सिचुएशन क्या है आप देखिए, सिचुएशन ये है कि आ, पैरा अगर कैल्शियम का लेवल डिक्रीज कर रहा है तो पैराथायरॉयड हार्मोन जो है बोन में रखा हुआ कैल्शियम और किडनी के जरिए रीअब्जॉर्ब, ताकि यूरिन में लॉस ना हो, वो दोनों को कहेगा कि आप जो है कैल्शियम का लेवल जो है मेंटेन करें। अगर कैल्शियम का लेवल ज़्यादा हो गया तब उसमें से निकालना है तो क्या करेगा, CALCITONIN बोन पे काम करेगा और कैल्शियम आएगा बोन पे और यहाँ पे डिपॉजिट कर देगा और किडनी में जो है यूरिन के जरिए पास कर देगा। तो एक तो कैल्शियम जो है बोन में डिपॉजिट हो गया, दूसरा किडनी के जरिए पास हो गया, यूरिन के जरिए पास हो गया, तो कैल्शियम का लेवल डिक्रीज कर गया, कैल्शियम का लेवल डिक्रीज कर गया। तो दोनों मिलके, दोनों मिलके आपका एक सेट पॉइंट करते हैं जिसको होम्योस्टेसिस, होम्योस्टेसिस, होम्योस्टेसिस। इसका मतलब कि, अ, पैराथायरॉयड हार्मोन और CALCITONIN दोनों का अपोजिट इफेक्ट है, दोनों का अपोजिट इफेक्ट है, दोनों एक दूसरे का अपोजिट काम करते हैं एंटागोनिस्टिकली। एंटागोनिस्टिकली का मतलब होता है अपोजिट काम करना। तो पैराथायरॉयड हार्मोन जब कैल्शियम का लेवल डिक्रीज किया, CALCITONIN जब कैल्शियम का लेवल इंक्रीज किया, तो इस तरह से ये काम करते हैं। तो ये तो क्लियर हो गया कि कैल्शियम को रेगुलेट, कंट्रोल या उसके सेट पॉइंट को, कौन सा calcium, free form calcium, ionise form calcium को कंट्रोल करता है पैराथायरॉयड हार्मोन और CALCITONIN. ये दो, ये तो पॉइंट क्लियर कर लीजिए कि कैल्शियम का घटना पैराथायरॉयड आएगा और कहां से, बोन से और किडनी से, पहला पॉइंट। कैल्शियम का बढ़ना तो CALCITONIN डिपॉजिट करेगा और किडनी में रिड्यूस करेगा, ये जो है दूसरा पॉइंट। तो ये तो हो गया डायरेक्ट इफेक्ट, डायरेक्ट इफेक्ट। मैं अब बात करूंगा इनडायरेक्ट इफेक्ट। इसमें एक और प्लेयर है जो छिपा हुआ है, वो है विटामिन डी। विटामिन डी ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है कि विटामिन डी का काम क्या है। विटामिन डी जो है आपका, सबसे पहले तो हम देखेंगे कि विटामिन डी जो है वो भी जब खाना खाते हैं तो वो भी फूड के ज़रिए कैल्शियम को एब्जॉर्प्शन करता है। विटामिन डी फूड के ज़रिए भी आता है और विटामिन डी इनडायरेक्ट वे में कैल्शियम का लेवल डिक्रीज करता है तो उसको जो है ब्लड में कैल्शियम प्रोवाइड करता है। तो विटामिन डी का भी बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो दो हार्मोन तो देखिए, पहला हार्मोन पैराथायरॉयड हार्मोन जो कि आपका पैराथायरॉयड ग्लैंड से, दूसरा CALCITONIN थायराइड ग्लैंड से।
अब हम बात किए थे तीसरा विटामिन डी। विटामिन डी देखिए, विटामिन डी एक तो फूड के जरिए आता है, दूसरा विटामिन डी जो है स्किन में बनता है। तो आइए हम तीसरे प्लेयर की बात करते हैं कि वो कैसे आता है। तीसरा प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है ये प्लेयर। अब देखिए होता क्या कि विटामिन डी स्किन में बनता है, स्किन के जरिए कैसे होता है ये देखिए। ये सन है, सन, तो सन के जरिए अल्ट्रावायलेट रेडिएशन आता है, ठीक है, अल्ट्रावायलेट लाइट आता है ना, अल्ट्रावायलेट लाइट वो स्किन पे पड़ता है, हमारे स्किन पे, हमारे स्किन पे सेवन डी कोलेस्ट्रॉल जो है एक मॉलिक्यूल है सेवन डी कोलेस्ट्रॉल, जब ये अल्ट्रावायलेट इस पे पड़ता है तो वो कन्वर्ट हो जाता है कॉलीकैल्सीफेरॉल, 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 कॉलीकैल्सीफेरॉल जो है ब्लड में आता है, ये इनएक्टिव फॉर्म है, अभी कॉलीकैल्सीफेरॉल इनएक्टिव फॉर्म है। ये ब्लड में आने के बाद लीवर में जाता है, लीवर में, तो लीवर में एंजाइम जो है इस पे एक हाइड्रोक्सी ग्रुप लगाता है जिसको हम बोलते हैं 25 हाइड्रोक्सी कॉलीकैल्सीफेरॉल, 25 हाइड्रोक्सी। ये भी अभी हाफ एक्टिव है, पूरा एक्टिव नहीं है, 25 हाइड्रोक्सी कॉलीकैल्सीफेरॉल। अब ये जो लीवर से फिर ब्लड में आता है, ब्लड में 25 हाइड्रोक्सी कॉलीकैल्सीफेरॉल कहाँ पे आता है? ब्लड में आता है। ब्लड के जरिए कहाँ जाता है? किडनी में। कहाँ जाता है? किडनी में। और किडनी में जो है एक एंजाइम है अल्फा वन हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम, जिसमें वो एक और हाइड्रोक्सिक लगता है वन, तो 125 हाइड्रोक्सी कोलीकैल्सीफेरॉल हो जाता है, जिसको विटामिन डी बोलते हैं, और ये फुली एक्टिव हो जाता है। विटामिन डी क्या हो जाता है? फुली एक्टिव हो जाता है। और विटामिन डी का काम क्या है? विटामिन डी का काम क्या है? कैल्शियम का लेवल ब्लड में कम होता है तो उसको बढ़ाता है, कम होता है तो उसको बढ़ाता है विटामिन डी। वो कैसे करता है? विटामिन डी जो है मिनरलाइजेशन, बोन में कैल्शियम और फॉस्फेट को दोनों को जो जाके डिपॉजिट करवाता है, उसमें भी हेल्प करता है। तो, तो तीसरा प्लेयर भी इसमें आ गया विटामिन डी। अब देखिए दो प्लेयर थे आपके, पैराथायरॉयड हार्मोन और कैल्सिटोनिन। तीसरा प्लेयर आ गया आपका विटामिन डी। विटामिन डी की कहानी क्या है? वो जो है आपका सन के जरिए स्किन, स्किन के जरिए लीवर, लीवर के जरिए आपका ब्लड, ब्लड में आ गया आपका किडनी। तो आप याद रखिएगा, इसीलिए मैंने जो है यहां लिखा है कि किडनी में विटामिन डी एक्टिव फॉर्म में पाया जाता है, किडनी में, किडनी में। और किडनी में आपको मालूम है नेफ्रॉन होते हैं जो कि यूरिन बनाते हैं। नेफ्रॉन क्या, मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन किडनी में होते हैं जो यूरिन सिंथेसाइज करते हैं, बनाते हैं। तो ये है आपका नेफ्रॉन। नेफ्रॉन में आपको पता होगा ये रीनल ट्यूब्यूल कहलाता है। तो ये है प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, आपको पता होगा कि ये एरिया आपको प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल और ये क्या होता है डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। ये दो एरिया ऐसे हैं जहां से यहाँ से सपोज करिए कि अगर आपका कैल्शियम जो है आपका आता है यहाँ से, तो एक तो प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल से जो है रीअब्जॉर्ब करके ब्लड में भेज दिया जाता है, ब्लड में चला जाता है। दूसरा डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल से भी कैल्शियम जो है ब्लड में आ जाता है। इसीलिए हमने कहा था कि किडनी के जरिए कैल्शियम का रीअब्जॉर्प्शन, कैल्शियम जा रहा है, जा रहा है तो यूरिन के जरिए आना चाहिए, लेकिन कैल्शियम की हमको रिक्वायरमेंट है तो पैराथायराइड हार्मोन यहाँ काम करेगा, यहाँ पे काम करेगा और कैल्शियम को रीअब्जॉर्ब कर लेगा, कैल्शियम को रीअब्जॉर्ब कर लेगा। इसका मतलब तीन प्लेयर, वेरी सिंपल, तीन प्लेयर, पैराथायराइड हार्मोन, CALCITONIN, ये दोनों अपोजिट काम करते हैं। विटामिन डी का, विटामिन डी ये हो गया तीसरा जो पैराथायराइड को इनडायरेक्टली हेल्प करता है ताकि जो है कैल्शियम का लेवल ब्लड में डिक्रीज नहीं करे, डिक्रीज नहीं करे। अब आ जाइए आप फिर से, पैराथायराइड हार्मोन कैल्शियम को बोला, आ, कैल्शियम रिलीज किया, अगर कैल्शियम का लेवल डिक्रीज किया तो क्या हुआ, कैल्शियम को लेवल, आ, आ, कैल्शियम का क्या किया इसने, आ, रिलीज कराया। और किडनी में, किडनी में, किडनी देखिए हमने किडनी बनाया यहाँ पे, किडनी में नेफ्रॉन है और हमने लिखा है कि कैल्शियम का अपटेक रीएब्जॉर्प्शन, तो रीएब्जॉर्प्शन कैसे होगा, रीएब्जॉर्प्शन कैल्शियम पास होता है यहाँ से तो यूरिन में नहीं जाने देगा, यहाँ से प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल से जो है रीअब्जॉर्ब कर लेगा, जिसमें, अ, पैराथायराइड हार्मोन का रोल है। तो यहाँ पे, यहाँ पे parathyroid hormone PTH, parathyroid hormone जो है प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल से कैल्शियम को वापस ले लेगा ब्लड में। डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में भी यहाँ से भी पैराथायराइड हार्मोन जो है वापस ले लेगा, कैल्शियम को वापस ले लेगा। तो इसीलिए हमने लिखा है कि कैल्शियम का अपटेक रीएब्जॉर्प्शन फ्रॉम किडनी से रीअब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है। और विटामिन डी भी देखिए बना है, विटामिन डी स्किन के जरिए बना, सनलाइट के जरिए विटामिन डी बना। विटामिन डी क्या करेगा, जो जीआईटी पे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट पे जो है कैल्शियम को रिलीज कराएगा ब्लड में। और फूड के जरिए भी विटामिन डी का लेवल बढ़ जाता है, फूड के जरिए भी लिया जाता है। तो इसका मतलब vitamin D direct parathyroid hormone, indirect vitamin D calcium का लेवल डिक्रीज होने नहीं देता है, उसका लेवल को जो है सेट पॉइंट पर लाता है अगर कैल्शियम का लेवल डाउन होता है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि पैराथायराइड हार्मोन और विटामिन डी जो जो किडनी में बन रहा है, दोनों का जो रोल है आपको कैल्शियम का लेवल जो है मेंटेन करता है, कैल्शियम का लेवल मेंटेन करता है। तो आप ये समझ लीजिए कि अगर बोन में, बोन में अगर बोन में कैल्शियम का डिपोजिशन फॉस्फेट के फॉर्म में होता है तो उसको बोलते हैं मिनरलाइजेशन, उसको बोलते हैं mineralisation, mineralisation, mineral, mineralisation, mineralisation, ठीक है, मिनरलाइजेशन। इसका मतलब मिनरलाइजेशन आपका कहाँ पे हो रहा है, मिनरलाइजेशन जो है आपका हो रहा है यहाँ पे, क्योंकि डिपॉजिट हो रहा है कैल्शियम और फॉस्फेट दोनों साथ में। तो ये क्या होता है, यहाँ पे मिनरलाइजेशन कहते हैं इसको, मिनरलाइजेशन डिपॉजिट हो रहा है तो मिनरलाइजेशन, ये टर्म आपने देखा होगा। और रिलीज कर रहा है तो डीमिनरलाइजेशन, यानी जो मिनरलाइज फॉर्म है कैल्शियम फॉस्फेट जो, उसको डीमिनरलाइज कर रहा है, उसको ब्रेक कर रहा है, डीमिनरलाइज्ड, डीमिनरलाइज्ड। देखिए टर्म अगर क्लियर है तो पढ़ने में मजा आता है। तो क्या होता है, कैल्शियम और फॉस्फेट दो चीजें साथ में होती है, मैं आपको बताऊं, कैल्शियम और फॉस्फेट, मैं फॉस्फेट नहीं बोला था ताकि कंफ्यूजन होगा, लेकिन मैं ये बताऊं कि जो बोन है उसमें कैल्शियम फॉस्फेट दोनों साथ में रहते हैं, तो साथ में रहते हैं तो मिनरलाइजेशन। अब ये दोनों जो डीमिनरलाइजेशन, डिसोसिएट कर जाते हैं, यहां से कैल्शियम फॉस्फेट दोनों रिलीज होगा तो डीमिनरलाइजेशन, ठीक है, डीमिनरलाइजेशन और कैल्शियम फॉस्फेट यानी कि अनकपलिंग, अनकपलिंग हो गया इनका, अनकपलिंग, अनकपलिंग भी टर्म यूज करते हैं। और यहां पे तो कपलिंग हुआ है, कपल बने हैं, कपलिंग, ठीक है, कपलिंग, तो अनकपलिंग, डीमिनरलाइजेशन, ठीक है। और कैल्शियम के साथ फॉस्फेट भी आता है, लेकिन फॉस्फेट में कंफ्यूजन के लिए नहीं है। फॉस्फेट क्या होता है, यूरिन के जरिए निकल जाता है, लेकिन कैल्शियम को रिटेन कर लेता है, किडनी में कैल्शियम को रिटेन कर लेता है। तो इस तरह से जो है ये सारा मैकेनिज्म जो है ना, बहुत ही शानदार वे में और बहुत ही रेगुलेटेड वे में, कंट्रोल वे में काम करता है, काम करता है। अब जो है अगला पॉइंट जो है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बताऊंगा, वो बोन के बारे में। बोन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बोन जो है, जो कि नेक्स्ट लेक्चर में मैं इसको डिटेल बताऊंगा, लेकिन यहां पे एक चीज मैं बताना चाहता हूं कि ये जो पैराथायराइड हार्मोन है वो कैल्शियम कैसे रिलीज करता है, कैल्शियम कैसे आएगा बाहर, बाहर कैल्शियम कैसे आएगा बाहर। आपको मैं बताऊं, जो हमारा बोन है, ये हमारा बोन है, पहला पॉइंट तो ये हमारा बोन है। बोन के अंदर हमें पता कि कोलेजन पाया जाता है। कोलेजन मान लीजिए एक रस्सी है, कोलेजन टेंसाइल के लिए, तो उसमें कैल्शियम फॉस्फेट जो उसके साथ अटैच होता है, कैल्शियम फॉस्फेट अटैच उसी पे बैठे रहते हैं, क्रिस्टलाइजन होता है क्रिस्टल फॉर्म में। और एक और बात, जो बोन है उसके चारों तरफ फ्लूइड है, इंटरस्टिशियल फ्लूइड है, उस फ्लूइड में भी कैल्शियम फॉस्फेट रहता है। उस फ्लूइड के बाहर एक मेम्ब्रेन है, ऑस्टियोसिटिक मेम्ब्रेन, जिसको ऑस्टियोब्लास्ट कहते हैं, एक मेम्ब्रेन है ऑस्टियोब्लास्ट, उससे ये जो है सेफ रहता है, उसकी कवरिंग होती है। तो पहले यहां से रिलीज होता है कैल्शियम और फिर अंदर से रिलीज होता है कैल्शियम। तो ये देखिए, ये आपको मैं बताऊं, सबसे पहले तो ये आप समझ लीजिए कि ये बोन है, बोन के अंदर जो है कैल्शियम फॉस्फेट कोलेजन पे बैठे रहते हैं। अब जो है ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड है, एक सेल है ऑस्टियोब्लास्ट जो बाहर की तरफ एक मेम्ब्रेन प्रोवाइड करती है, मेम्ब्रेन प्रोवाइड करती है। अंदर बैठा हुआ ऑस्टियोक्लास्ट, अंदर बैठा हुआ ऑस्टियोक्लास्ट, क्लास्ट, ऑस्टियोक्लास्ट ही वो ऐसा आप कहिए कि मतलब नाइफ है, सीजर है, जो इस कोलेजन पे बैठे हुए कैल्शियम फॉस्फेट को कट करता है। क्योंकि इस पे काम करेगा, जब काम करेगा तभी तो यहाँ तो रिलीज होगा, रिलीज होगा। तो इसलिए दो सेल, दो सेल जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, दो सेल कैल्शियम को रिलीज कराने में दो सेल है, दो। एक सेल आपका है ऑस्टियो, ऑस्टियोब्लास्ट, ऑस्टियोब्लास्ट और ऑस्टियोक्लास्ट और ऑस्टियो, ऑस्टियो, ऑस्टियोक्लास्ट, क्लास्ट। ऑस्टियोब्लास्ट बाहर है, देखिए ऑस्टियोक्लास्ट अंदर है, जो इसको काट के जो कैल्शियम फॉस्फेट को रिलीज करेगा। अगर इसको सिंपल वे में देखें तो ऑस्टियोब्लास्ट बाहर है, तो पैराथायरॉयड हार्मोन ऑस्टियोब्लास्ट को एक्टिव करेगा, एक्टिव करेगा। ऑस्टियोब्लास्ट जो है ऑस्टियोक्लास्ट को एक्टिव करेगा। ये देखिए जो आपका ये, ये ऑरेंज कलर में जो आपका है वो कोलेजन है, कोलेजन अमाइनो एसिड बना रहता है, जिसमें एक हाइड्रोक्सी प्रोलीन जो है बहुत इंपॉर्टेंट, हाइड्रोक्सी प्रोलीन, प्रोलीन। तो ये हाइड्रोक्सी प्रोलीन पे जो है कैल्शियम फॉस्फेट जो है इसके साथ कोलेजन पे अटैच होते हैं। ऑस्टियोक्लास्ट इसको क्लीव करेगा और कैल्शियम फॉस्फेट को और हाइड्रोक्सी प्रोलीन को ब्लड में सिक्रीट करता है। यानी कि तीन कंपाउंड है, कैल्शियम फॉस्फेट, हाइड्रोक्सी प्रोलीन। ये ब्लड में के जरिए किडनी पे जाता है और किडनी में फॉस ये पैराथायराइड हार्मोन फॉस्फेट को निकाल देगा कि भाई हटाओ तुम, हमें कैल्शियम चाहिए, तो कैल्शियम को रीअब्जॉर्ब कर लेगा, कैल्शियम को रीअब्जॉर्ब कर लेगा। तो इसीलिए जब ब्लड में अगर हम तीनों चीज को देखते हैं, अगर प्रोलीन की ज्यादा है, प्रोलीन अगर ज्यादा है, इसका मतलब कि बोन का डिस्ट्रक्शन हो रहा है, बोन का मतलब कैल्शियम का लेवल डाउन है, इसलिए हम प्रोलीन, हाइड्रोक्सी प्रोलीन भी अगर चेक कर लें तो हम देखेंगे कि बोन का डिस्ट्रक्शन हो रहा है, डीमिनरलाइजेशन हो रहा है, कैल्शियम का लेवल कम है। लेकिन अगर इसका लेवल नहीं है तो इसका मतलब कंस्ट्रक्शन है, बोन का फॉर्मेशन हो रहा है। तो इस जरिए से हम पता कर लेते हैं। तो बहरहाल, लेकिन हमारा जो मेन था कि बोन में ऑस्टियोब्लास्ट और ऑस्टियोक्लास्ट, ऑस्टियोब्लास्ट बाहर की मेम्ब्रेन है, ऑस्टियोक्लास्ट अंदर होता है सेल, सेल। तो पैराथायरॉयड हार्मोन पहले ऑस्टियोब्लास्ट को एक्टिव करेगा, ऑस्टियोब्लास्ट ऑस्टियोक्लास्ट को एक्टिव करेगा और ऑस्टियोक्लास्ट ही जाके तोड़ता है। तो एक तो बाहर का तो कैल्शियम फॉस्फेट जो फ्लूइड में वो तो आरा-, आराम से रिलीज हो जाएगा, लेकिन बोन में जो डिपॉजिट है उसको कट करना पड़ता है, कट करके फिर रिलीज कराना पड़ता है। तो ये है हमारा आज का लेक्चर जो कि बताता है हमको कि कैल्शियम का सेट पॉइंट कैसे कंट्रोल किया जाता है।
एक बार मैं रिवाइज करता हूं। देखिए तीन, आ, सबसे पहले तो हमारा जो है आपको मैं बताऊं, दो पैराथायराइड हार्मोन CALCITONIN। तो पैराथायराइड का काम क्या है कि अगर ब्लड में कैल्शियम का लेवल डाउन होता है तो पैराथायराइड कैल्शियम का लेवल को मेंटेन करने के लिए बोन से और किडनी के रीअब्जॉर्प्शन से, जो कि मैं बताया हूं, उससे जो है वो करेगा कि उसको जो है मेंटेन करेगा। ठीक है, ये तो डायरेक्ट हो गया। अभी दूसरा मैंने बताया कि विटामिन डी आता है, तो विटामिन डी भी किडनी में बनता है एक्टिव फॉर्म में। तो विटामिन डी को एक्टिव फॉर्म में आप देखेंगे कि एक एंजाइम है हाइड्रोक्सिलेज जो कि एक्टिव फॉर्म में बनाता है, तो इस एंजाइम को पैराथायराइड हार्मोन ही एक्टिव करता है, एक्टिव करता है, तो विटामिन डी बनता है, विटामिन डी। और विटामिन डी हेल्प करता है खाने के खा, इंटेस्टाइन में ताकि कैल्शियम को रीअब्जॉर्ब करे। तो दो जो है, एक डायरेक्ट इफेक्ट पैराथायराइड हार्मोन, ठीक है, एक विटामिन डी जब बन गया तब कैल्शियम को मेंटेन करता है, और जब कैल्शियम का लेवल बढ़ जाता है तो CALCITONIN आता है, CALCITONIN थायराइड से। और वो CALCITONIN जो है एक तो यूरिन के जरिए, किडनी के यूरिन के जरिए कैल्शियम को पास करेगा ताकि कैल्शियम का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़े नहीं, और कैल्शियम जो है बोन में डिपॉजिट कर देगा कैल्शियम फॉस्फेट के जरिए, जिसको मिनरलाइजेशन बोलते हैं। तो इसके जरिए जो है आपका CALCITONIN काम करता है। तो parathyroid hormone direct, vitamin D indirect and CALCITONIN जब कैल्शियम का लेवल इंक्रीज करता है। ये सारी स्टोरी जो है आज हमने डिस्क्राइब किया है, जिसमें कैल्शियम को मेंटेन करने के लिए तीन हार्मोन, तीन हार्मोन पैराथायराइड, विटामिन डी और CALCITONIN, तीन हार्मोन, और आपने देखा तीन ऑर्गन सिस्टम जो important organ system, bone, kidney and gastrointestinal system, तीन, ये तीन ऑर्गन काम करता है। ये तीन ऑर्गन और तीन हार्मोन के जरिए जो है सारा कैल्शियम को रेगुलेट करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में इसको और डीप जाके इसका मैकेनिज्म देखेंगे और क्लियरली, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर था कि कैसे विटामिन डी बनता है, कैसे पैराथायराइड हार्मोन बोन पे काम करके रिलीज करता है, कैसे CALCITONIN जो है कैल्शियम का डिपोजिशन करता है। तो ये रहा हमारा आज का लेक्चर। इसीलिए जो टॉपिक था parathyroid hormone and CALCITONIN control blood calcium level, तो ये दो hormone very important hormone working antagonistically, opposite effect, maintaining the calcium level inside the blood, within the blood, and, uh, uh, and regulate the homeostasis condition by putting the calcium level, concentration of calcium level 100 ml, uh, per 12 milligram of calcium को इसके सेट पॉइंट पे इसको मेंटेन करता है। सो, आज का लेक्चर यही फिनिश करता हूं और आप लोग प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you very much.